राम राम जी सारे भैया ने स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और हम यहाँ पे भी डांड जी का इंटरव्यू ले रहे थे तो वहाँ रतिया से भी कुछ भाई आगे यहाँ से बैठे हैं, इनसे पूछेंगे भाई सरकार के जो नीतियाँ हैं, सरकार के जो आंदोलन में कानून बनाए गए हैं उनके बारे में पूछें। राम राम भाई।
राम राम।
कहाँ से हो?
रतिया, गांव मलवाला।
अच्छा अच्छा जी, आप जी?
लद्दू वास्ते जी।
अच्छा जी।
हाँ जी।
सरकार के जो ये बिल पास कर रही है इनसे कितना खुश है आप?
हम तो बहुत दुखी हैं जी।
अच्छा जी।
हमारे बहुत किसान मर रहे हैं, कोई सरकार का आदमी अभी तक कुछ नहीं इस पे दुख जताया, नहीं जता रही है।
हाँ जी। अच्छा
ये तो किसानों को मार रही है।
अच्छा जी।
हाँ जी हाँ।
नहीं, आप इतने दिन से आंदोलन चल रहा है, कभी गए हो दिल्ली या फिर?
मैं चार बार गया।
चार बार गए हो तो वहाँ की परिस्थिति देखी?
हाँ जी, ट्रैक्टर भी लेके गया। हमने देखी इधर किसान बहुत अच्छे से बैठे हैं और जहाँ बीजेपी के गुंडे आते हैं और आर एस के पत्थर मार रहे हैं, औरतों के टेंट में बढ़ रहे हैं।
हाँ जी। अच्छा जी। हाँ जी। किसान बन करके,
किसान बन के और ऐसे पुलिस की वर्दी डाल के।
मतलब पुलिस की वर्दी डाल।
हाँ, दिल्ली पुलिस और उसकी पुलिस उसका साथ दे रही है आर एस के गुंडों को।
अच्छा जी।
उनको खुली छूट दे रखी है। हमारे किसान भाइयों को पकड़ के जबरदस्ती अंदर में कर रखा है।
रतिया से आपके विधायक या एमपी को कौन बने हुए हैं अभी?
हमारे वहाँ है
बीजेपी से।
नापा जी।
बीजेपी से?
बीजेपी के नापा,
बीजेपी से ही है।
हाँ जी हाँ जी।
बीजेपी के ना
उन्होंने कभी किसान के हित में कुछ बात करी है या इस्तीफा देने का कुछ मांग?
नहीं जी नहीं, वो तो वहाँ आते ही नहीं, वो अपने घर बार भी छोड़ रखा है उन्होंने, वहाँ बिल्कुल ही नहीं आते।
अच्छा जी। अच्छा जी।
किसान जाते हैं उनके पास और वो वहाँ मिलते ही नहीं।
अच्छा। घेराव कराया है उनके घर का?
हैं जी?
ग्राम किया किया
घेराव कराया है उनके घर,
हाँ जी हाँ हाँ, घर का भी घेरा गुरा किया,
हाँ ग्राम
लेकिन वो है नहीं वहाँ।
वहाँ है नहीं।
नहीं मिले। एक बार बोले थे भी जे छब्बीस तारीख तक नहीं मानेगी हम इस्तीफा दे देंगे।
अच्छा जी।
उसके बाद वो चंडीगढ़ में रहने लगे, रतिया आना छोड़ दिया।
अच्छा। नहीं, मोदी जी कह रहे हैं जैसे भाई किसानों को बिल समझ नहीं आ रहे, क्या आप लोग हैं ऐसे जो आपको बिल नहीं समझ में आ रहे हो? अच्छे बिल है भाई, आपको समझ नहीं आ रहे,
किसानों को क्यों नहीं समझ रहे? किसान तो वहाँ बता रहे हैं, एक एक पॉइंट बता रहे हैं।
फायदा है नुकसान?
हाँ, नुकसान है क्या?
हाँ जी।
तोमर को नहीं समझ आ रहे, गवर्नमेंट को नहीं समझ आ रहे, किसानों को तो समझे।
हाँ जी।
जो नुकसान है तो इसीलिए अपना घर परिवार छोड़ के वहाँ बैठे हैं, बीवी बच्चे मर रहे हैं सर्दी में, इतनी सर्दी में वो एक रात काट के देखे वहाँ,
हाँ जी। बिल्कुल सही बात है।
एक रात काट के देखे, मोदी आ जाए तोमर आ जाए, उनको मालूम पड़ेगा अभी रात कितनी, हाँ अभी रात कैसे काटती है।
कृषि मंत्री है जो, हाँ।
खेत में पानी लगा के देखे एक रात को सर्दी में भी कैसे पानी लगाया जाता है।
हाँ जी। और वो बता रहे हैं हम किसान के पुत्र हैं।
किसान के कहाँ है वो, तो उनके पुत्र बन रहे हैं अडवाणी और अंबानी के।
अडानी अंबानी के।
हाँ, उनके पुत्र बन रहे हो, जो कुछ दे रहा है उनको दे रहा है।
अच्छा जी।
किसानों को क्या मिला है अभी बजट में? क्या दिया किसानों को? सब कर्जा उनका माफ किया, किसानों का किया?
हाँ जी। नहीं, वो कह रहे हैं भाई सरदारों ने वहाँ पे खालिस्तान का झंडा टांग दिया और तिरंगा का अपमान करा, इसके विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
उसको राष्ट्रीय झंडे को कुछ नहीं किया।
हाँ जी।
मेरी बात सुनो, जब कारगिल में युद्ध हुआ तभी सिखों ने वहां झंडा लगाया कि नहीं लगा
निशान साहब का।
बिल्कुल लगाया
निशान साहब का? जब मोदी गुरुद्वारे में जाता है वो वो ही बांध के जाता है, वो फिर मोदी सबसे पहले खालिस्तानी हुआ कि नहीं हुआ
तो वो बांधता है पटका और सबसे पहले वही है।
हाँ यही तो।
है? जब वो अपने राजनीति करने जाते हैं उसको तो सिर में बाँध लेते हैं।
जब तो सिख बन जाते हैं।
हाँ जब भी कहीं कहीं भी मुसीबत आई, सिखों ने साथ किया कि नहीं आगे बढ़कर, योगदान दिया कि नहीं दिया?
हाँ जी हाँ।
हरियाणा के किसानों को बहकाया जा रहा है, कह रहे हैं भी पंजाब के जो कुछ मुट्ठी भर किसान जो सिख है वो हरियाणा को भी बौखला रहे हैं और दो ही राज्य हैं बस ये।
हाँ। दो राज्य क्यों है? पूरा हिंदुस्तान वहाँ बैठा है, यूपी, बिहार, सभी को, को कोई बाहर से आता है उसको पकड़ के जेल में डाल देते हैं गुजरात से।
राजस्थान।
गुजरात से आधा गुजरात आने को तैयार है इधर,
अच्छा जी।
उनको आने नहीं दे रहे।
उनको आने नहीं दे रहे।
गुजरात में क्यों इनकी सरकार है?
क्योंकि इन्होंने उधर अच्छे काम कर दिए तो इसीलिए उधर सरकार होगी इधर माड़े कर दिया गया इनकी सरकार आएगी नहीं।
हाँ।
हम हमारे किसानों को पता ही नहीं था।
उधर भी ऐसे काम है, किसानों को ही नहीं आने देते
नहीं अभी ये कह रहे हैं कि भाई
मैं एक बार गुजरात में इनके अच्छे कामों में बताता हूँ
किसान।
हाँ जी।
क्या है। भाई साहब ऐसा है, गुजरात के अंदर उचाना मंडी के अंदर सताईस सौ कपास बिकती है और गुजरात के अंदर चौबीस सौ बिकती है।
हाँ।
ग्रामीण और कृषि क्षेत्र में गुजरात में कुछ नहीं हुआ। कारपोरेट का उद्योग लगे, कारपोरेट के का, काम धंधे बढ़े गुजरात और गुजरात मतलब खासकर हिंदुस्तान के अंदर सारे कारपोरेट गुजरात के हैं। चाहे टाटा देख लीजिए गुजरात का है, अंबानी अडानी गुजरात के हैं, गांधी गुजरात का था, नीरव मोदी गुजरात का था, मौल भाई चौकसी फलाना ढमकाना सारे गुजरात के हैं।
नीरव मोदी।
भाई इस देश को खतरा है तो गुजरात से है, बस इसमें सब कुछ।
सरकार कह रही है अगर ये बिल यूज़ करे किसान तो एक साल में उनकी दोगुनी आय हो जाती है।
हम्म।
इसमें इसके विषय में क्या कहेंगे?
दुगनी कहाँ हो जाएगी? हमारे धान तो पहले से जो अठारह उन्नीस सौ बिक रहे थे, अभी चौदह सौ में बिके, दुगनी कैसे हो जाएगी?
वो कह रहे हैं 2022 तक दुगनी करेंगे अभी तो चाहे दो।
दुगनी दो बाईस लाख तक तो एक हजार तक ही रह जाएगी
हाँ जी हाँ जी।
इसकी कीमत।
तो कह रहे हैं हम फ़सल देंगे खुद बीज देंगे और किसान को उसको बड़ा फ़ायदा होगा और
वो ही बीज का तो उनको कर रहे हैं ना बेचने, अपने बेचने का कर रहे हैं वो।
अच्छा जी।
हाँ पहले तो किसान अपना खेत में बीज रख लेता था, खुद रख लेता था, अभी वो बीज एक किलो दो दो हजार रुपये में मिल रहा है।
खुद। हाँ। अच्छा जी।
हाँ वही तो कर रहे हैं ना, अभी बीज हमारे से ले।
तो सरकार को कौन कौन से बिल पास करने चाहिए और कौन से कौन से नहीं इसके बारे में बताओ।
सरकार को ये तो बिल किसानों ने मांगे नहीं है, जबरदस्ती थोप रहे हैं।
हाँ। तो
जो कानून पास, बिल पास करने चाहिए वो तो कर नहीं रही।
करने चाहिए। कौन कौन से करने चाहिए सरकार को बताएँ।
जैसे विधायक एक बार बन गया, उसने पाँच साल काम किया, उसकी पाँच साल तक की नौकरी होनी चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल हाँ।
होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
होनी चाहिए लेकिन
क्यों वो क्या कुछ युद्ध लड़के कारगिल कारगिल का या कहीं चाहे चीन के साथ युद्ध लड़के है, वो आम जनता का पैसा खा रहा है, वो पूरी जिंदगी खाएगा और उसके परिवार को पूरी सुविधाएँ दी जा रही हैं ऐसो और आराम की।
कहीं लड़ के आया है। हाँ जी हाँ जी। हाँ। पूरी ऐशो आराम की।
जो बिल मांग रहे हैं वो तो बना नहीं रही है। ऐसे बिल बनाओ जो एक विधायक पाँच साल काम किया उसका पाँच साल का,
बाकी वो काम करो किसान की तरह।
हाँ कैसे ओबामा नहीं कर रहे, अभी होटल पे काम कर रहे हैं वो, उसने अपना कार्यकाल पूरा किया, अभी वो काम कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ जी।
ऐसे कानून बनाओ, जैसे कोई मरीज़ है जो मर जाता है, उसका पूरा बिल चाहे सरकारी हो या प्राइवेट, उसका माफ़ होना चाहिए।
किसान खेती में खेत में काम करते करते दुर्घटना हो जाती है करंट लग जाता है कुएँ में पड़ जाता है या कुछ भी हो जाता है उसको ऐसी कोई सुविधा नहीं मिल रही जो सरकार देनी चाहिए।
हाँ। हाँ हाँ। नहीं, कुछ नहीं मिल रहा उसको। हाँ उसको देनी चाहिए, जैसे कोई बिजली में या खेत खेत में मर रहा है।
जैसे दिन रात वो ठंड में गर्मी में मरता है मर जाता है किसी का।
हाँ उसको परिवार को कुछ ना कुछ तो देना चाहिए।
तो सरकार का ऐसा कोई कानून बनाए?
उसकी तीन तीन बच्ची हैं, वो वैसे मर रही हैं, भूखी प्यासी।
अच्छा जी।
किसानों को क्या मिल रहा है? जो मिल रहा है वो सरकारी अफसरों को मिल रहा है सब कुछ। विधायकों को हो गया, एमएलए को हो गया।
और नौकरी वगैरह के बारे में क्या?
नौकरी जिम्मेदार के लड़के को तो नौकरी मिल ही नहीं रही।
किसान को।
अच्छा जी।
किसान को नौकरी मिल ही नहीं रही।
अच्छा।
किसान क्या करेगा? किसान खुदकुशी करेगा।
नौकरी पहले बिल्कुल बंद हो गई।
पहला नंबर तो रोक नौकरी बेची गई सारी।
आप ये पूछ रहे थे भाई कैसे कानून होने चाहिए?
हाँ कैसे कानून होना चाहिए?
कैसे होने, मैं बताता हूँ कैसे कानून। अगर अस्सी परसेंट, पिचासी परसेंट ग्रामीण छोर है यहाँ, और इसमें सत्तर परसेंट तो कृषि क्षेत्र से अगर इस देश को सत्तर अस्सी परसेंट बचाना है तो खेती में सबसे प्रथम खेत से मंडी तक जाने का किराया माफ़ होना चाहिए।
हाँ। नंबर वन।
एक मिनट। दूसरी बात, खेती का जो बीज है वो लागत पर पाँच परसेंट प्रॉफिट से ज़्यादा उपलब्ध सरकार नहीं होना चाहिए, वो फ्री कॉस्ट सरकार ने उपलब्ध करवाना चाहिए। दो, तीसरी पेस्टिसाइड जो है लागत पर पाँच परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट की दवाई, आज दवाई छः छः हज़ार दस दस हज़ार रुपये लीटर की दवाई किसान यूज़ कर रहा है और उस पर प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है कंपनी का, किसान का नहीं। किसान को बीज, दवाई और मंडी का जो खर्चा है, हम छोटी बात को देख नहीं रहे हैं। हमारी जब एक ट्रॉली जाती है उस पर हज़ारों रुपया आड़ती लेबर का काट देता है, वो पैसा मार्केट फीस का जो जाता है सरकार का, मार्केट फीस का बड़ा पैसा इकट्ठा इकट्ठा होता है, उसमें कवर करा जाए, किसान से वसूल ना किया जाए अगर किसान को जिंदा रखना है, नहीं तो किसान बचेगा नहीं।
ठीक है।
आ, आप पूछ रहे हैं फिर सरकार मंडी को हटा रहे हैं, आड़तियों को हटा रहे हैं। आड़तियों को हटाने का सरकार का तरीका गलत है। हम बताते हैं कैसे हटाया जाए। फ्री ब्याज पर बिना लिमिट के किसान को पैसा दिया जाए बैंक से। जब किसान को बिना ब्याज का फ्री सरकार से बैंक से पैसा मिलेगा तो आड़ती के पास क्यों जाएगा?
मिलेगा वो अड़तीस अपने आप हो जाए।
अपने आप हट जाएंगे आड़ती।
हाँ जी।
कारपोरेट को दे रही है सरकार, किसान को पैसा नहीं दे रही है। बताइए, आम आदमी को पच्चीस हजार रुपये भी दिए हों तो
अभी कह रहे हैं किसानों के खाते में इतने पैसे डाल दिए इतने पैसे डाल दिए।
नहीं, बिल्कुल कुछ नहीं दे रहे हैं। नहीं नहीं, पैसा नहीं, कर्ज कर्ज की
आपके अकाउंट में आए?
ना कुछ नहीं आया हमारे कहते
नहीं, कर्ज की बात
दो हज़ार पाँच सौ कुछ नहीं
ना कुछ नहीं आया।
वो तो कह रही है सभी के खाते में।
नहीं आए।
भाई साहब, मंडी से पैसा उठाते हैं हम, आड़ती का ब्याज वो उठाते हैं। अगर बैंक हमें दे दे तो मंडी से हमने पैसा उठाने की क्या जरूरत है?
ठीक।
सरकार मंडी को हटाने का तरीका गलत ले रही है। मंडी को हटा दीजिए, आप बैंक से दे दीजिए पैसा हमें जितनी ज़रूरत है रिक्वायरमेंट की।
अगर आड़ती नहीं होते तो हमारा घर ही नहीं चल सकता। जैसे लड़के की शादी करनी
आड़ती नहीं है तो हमारा घर ही नहीं चलेगा।
हाँ जी हाँ जी।
तो आड़ती के बिना तो शादी भी नहीं हो पाएगी ना।
इमरजेंसी में तो वो मतलब
नहीं, हम खेती नहीं,
इमरजेंसी में भी
और वैसे भी
शादी होने की बात दूर है, हम खेती नहीं कर पाएँगे।
वैसे भी।
खेती भी नहीं
हाँ जी।
हमें बीज नहीं मिलेगा, तेल नहीं मिलेगा। आज हालत पता क्या है? ट्रैक्टर बीच में टायर पड़ गया, ट्राली। किसान गया मंडी में, भाई पैसे दे दे, भाई पैसे तो मैं कहाँ से दे दूँ? सरकार ने तो हम बंद कर दिए।
बंद कर।
किसान का अनाज जो था कि बीच में रह गया।
और एक रोड।
आड़ती के बगैर तो वो अनाज की ट्राली मंडी में नहीं पहुंचेगी। ये हालात है।
हाँ जी।
पता है हम खेती नहीं कर सकेंगे बगैर पैसे तो और अब मंडी से चलता है वो काम।
और ये मोदी जी कह रहे हैं कि आड़ती को हटाओ, सीधा बैंक से या जोड़ो।
हाँ जी। जोड़ दो हाँ। भाई खेती का जो पेमेंट है वो सीधी अकाउंट में आएगी।
हाँ जी हाँ। पर वो आड़ती बिना तो नहीं ना चल पाएगा।
नहीं नहीं यार फ़सल तो आएगी देर से।
हरियाणा की जो सरकार है बीजेपी, उसको कुछ संदेश देना चाहेंगे आप? खट्टर साहब को।
तू तू बोल।
खट्टर साहब को यही संदेश देना चाहते हैं कि किसानों के साथ ऐसा मत करो, किसानों को जैसे पहले था वैसे ही रहने दो, इनके जो काले कानून बनाए हुए हैं इसको रद्द करो।
इनको जो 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 फ़ायदा दे रही है सरकार, वो किसान नहीं चाहता।
कोई अच्छा कानून बनाओ।
वो फ़ायदा किसान चाहता तो है, लेकिन उससे किसान का फ़ायदा नहीं होता सर, नहीं होता जी।
नहीं होता।
स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करो।
कौन सी वाली?
स्वामीनाथ की।
रिपोर्ट।
हाँ स्वामीनाथ।
स्वामीनाथन स्वामीनाथन।